जैसा कि आप सबको पता ही होगा कि इस विश्व कप में आप सिर्फ चार टीमें ही बची हुई है जो है औस्ट्रेलिया, इंगिलैंड, इंडिया और न्यूजिलैंड और कर भारत की टीम का न्यूजिलैंड से मैच होगा जो कि सेमी फैनल मैच होगा और जो इस मैच में जीतेगा वही आगे फैनल में जाएगा एक्सपर्स की माने तो यह मैच दोनों टीमों के लिए एहम है क्योंकि दोनों टीम तक्कर की हैं जिसके वज़े से शायद करके मैच में भारत के लिए बैटिंग और फिल्डिंग में काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है लेकिन पाकिस्तान के पूर खिलारी शोय बक्तर ने इस मैच से जुड़ी एक ऐसी बात भारत को लेकर बोली है जिसकी वज़े से शायल पाकिस्तानी फैंस उससे थोड़ा सा खफा हो पाकिस्तन के फूर क्रिकेटर शोये बखतर का यूटूब पर एक चैनल है जिस पर वो अपने होने वाले मैच और हो चुके मैचों पर अपने रायओ प्रतिकरिया देते हैं ऐसे ही कल के होने वाले मैच के लिए भारती टीम को एक छोटा सा मैसिज दिया है जिसमें उन्होंने कहा है कि वो चाहते हैं कि इस बार का वर्ल्ड कप भारत जीते और वो इस समय भारते टीम को सपोर्ट कर रहे हैं उन्होंने कहा कि उनके लास्ट वीडियो में कमेंट करके लोग कह रहे थे कि न्यूजिलेंड पहले भी सेमी फैनल और फाइनल के मैच खेल चुकी है लेकिन जड़ा उन लोगों को यह बात नहीं पता कि न्यूजिलेंड कभी वर्ल्ड कप नहीं जीती है न्यूजिलेंड सिर्फ सेमी फैनल और फाइनल के मैच में ही आई है न्यूजिलेंड की टीम दबाव नहीं से सकती है मुझे उमीड है कि वे इस बाद चोकर सावित नहीं होंगी लेकिन वास्तव में मैं चाहता हूँ कि विश्व कप उप महादूइप में आए इसके लिए मैं भारत का समर्थन करूँगा उन्होंने रोहित की बल्ले बाजी को लेकर भी बात कही और कहा कि रोहित की टाइमिंग और शौट चैन बहतरीन है खेल की प्रती उनकी समझ लाजवाब है राहूल ने भी शटक लगाया जो कि अच्छी बात है रोहित ने आखरी मैच जो कि श्री रंका के विरूट खेला गया था उसमें भी रोहित ने अपना शुटक बनाया था जो कि भारती टीम के लिए काफी अच्छी बात है फिर इसके बद उन्होंने पाकिस्तान के बारे में बात करते हुए कहा कि पाकिस्तान ने अच्छा खेल लिखाया वास्तर में मुझे लगा कि टीम सेमी फाइनल में जगा बना लेगी लेकिन नेटरंड रेड काफी निर्दाई चीज है जिसकी वज़र से उन्हें सेमी फाइनल से बात होना पड़ा हम आपको बता दे कि भारत का यह मैच काफी हैं होने वाला है क्योंकि इस मैच में पेस बॉलर्स का जल्वा रहेगा और न्यूजी लैंड के पास काफी पेस बॉलर्स हैं ऐसी ही वर्ल्ड कप से जुड़ी हुई अपडेट के लिए हमारी चैनल अपर न्यूज को करें सब्सक्राइब ताकि आप तो पहुंचता रहे हमारा हर अपडेट धन्यवाद